Hello student, welcome back to my channel. Student, मैंने इस video में ठोस अवस्था के पूरे पार्ट को समाप्त कर दिया है, हर topic को पढ़ा दिया है, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।
Hello student, I am Sharan Goswami, welcome to my channel. Student, आज हम लोग देखने वाले हैं ठोस अवस्था। मैं फिजिक्स और chemistry आप लोगों को अच्छे से पढ़ाऊंगा। अगर आप लोग हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करो और video को लाइक करो। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं solid state. सब कुछ समझ जाओगे, मैं चित्र, परिभाषा, उदाहरण सब कुछ समझाऊंगा, ठीक है। मैं आप लोगों को पार्ट वाइज video daily देता रहूंगा, तो आप लोग आज से ही जुड़ जाइए। आइए मैं आप लोगों को बताता हूं आज हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। देखिए, पहला हम लोग पढ़ेंगे ठोस अवस्था क्या होता है, ठोस अवस्था का वर्गीकरण, क्रिस्टलीय और अक्रिस्टलीय, ठीक है, सब कुछ आप लोगों को समझ में आ जाएगा। पहला देखिए, ठोस अवस्था क्या होता है। ठोस अवस्था पाठ का नाम है, ये क्या होता है, ठीक है, ध्यान से समझो, सब समझ जाओगे। यदि किसी पदार्थ जिसका गलनांक कमरे के ताप से अधिक हो, यदि कोई पदार्थ है उसका गलनांक कमरे की ताप से अधिक हो तो वह ठोस अवस्था कहलाता है। इसका आप लोग जो भी डिफिनेशन जानते हो सब सही है, ठीक है, अगर आप लोग जानते हो तो। तो ये हमारा पहला है कि यदि किसी पदार्थ जिसका गलनांक कमरे के ताप, कमरे के गलनांक के ताप से अधिक हो वह ठोस अवस्था कहलाता है। जैसे यदि मैं कमरे में लोहा रख दूं तो उसका गलनांक कमरे की अपेक्षा अधिक होता है, ठीक है, इसलिए वो आपका ठोस होगा। अगर मैं प्लास्टिक रख दूं तो प्लास्टिक की गलनांक जो होता है वो कमरे की गलनांक से काफी ज्यादा होता है, तो आपका प्लास्टिक भी ठोस है। अगर हम पानी को रख दें तो कमरे का गलनांक ज्यादा होता है, पानी का गलनांक कम होता है, इसलिए वो आपका ठोस नहीं होगा, ठीक है। तो ये हुआ हमारा पहला डिफिनेशन, ठोस अवस्था। इसका आप लोग समझिए, मैं आप लोगों को चित्र छोटा सा समझा देता हूं, ठीक है। जैसे आप लोग देखिए, यहां कोई मैं पदार्थ ले लेता हूं, पदार्थ, ठीक है, ये कोई आपका पदार्थ है, ये आपका पदार्थ है, ठीक है। अब इसका गलनांक, अगर ये कमरा है, इसका गलनांक अगर इससे अधिक है, यानी कि ये अगर इसका गलनांक अधिक है, ठीक है, तो आपका जो होगा वो ठोस होगा, ठीक है। तो ये होता है आपका डिफिनेशन। और आप लोग एग्जाम्पल समझ लीजिए। एग्जाम्पल जैसे आपका है प्लास्टिक, एंड लोहा। और भी आप लोग ठोस में लिख सकते हैं ईंट, ठीक है, आप लोग आदि, ठीक है। ये हो गया आपका ठोस अवस्था, ठीक है। तो इतना तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो स्टूडेंट अब हम लोग देखेंगे ठोसों का वर्गीकरण। अगर आप लोगों को ठोस अवस्था बिल्कुल समझ में आ गया हो तो हम लोग आगे बढ़ेंगे ठोसों का वर्गीकरण। अगर ना समझ में आया हो तो वीडियो को आप लोग पीछे करके समझ सकते हैं। ठोसों का वर्गीकरण, देखिए ठोस जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोस। क्रिस्टलीय ठोस क्या होता है उसका चित्र, और अक्रिस्टलीय ठोस क्या होता है उसका चित्र, सब कुछ मैं आप लोगों को समझा दूंगा, ठीक है। तो क्रिस्टलीय ठोस क्या होता है स्टूडेंट, जो क्रिस्टलीय ठोस होते हैं एक प्रकार से ठोस के ही रूप में होते हैं, यानी कि वो एक प्रकार से ठोस ही माना जाता है, लेकिन इसका नाम है क्रिस्टलीय ठोस, तो थोड़ा आप लोगों को अलग लिखना है। देखिए क्रिस्टलीय ठोस के अवयवी कण, ठीक है, मैंने यहां एक नाम लिया अवयवी कण, ये क्या होता है, ठीक है, तो वो मैं आप लोगों को बताता हूं। अवयवी कण में जैसे आप लोग लिख लिख सकते हैं अणु, अणु आपका एक अवयवी कण है, ठीक है, आपका परमाणु, आयन, ठीक है, ये सब आप लोग लिख सकते हैं अवयवी कण में, ion, H plus ion, O H minus ion, ये सब, ठीक है। तो अवयवी कण कौन से अणु, परमाणु, आयन एक निश्चित प्रकार से व्यवस्थित हो, इसे भी आप हटा दीजिए। क्रिस्टलीय ठोस के अवयवी कण एक निश्चित प्रकार से व्यवस्थित हो, यानी कि उनकी जो हो एक निश्चित प्रकार से व्यवस्थित हो, इसकी पुनरावृत्ति होती है। ये जो निश्चित प्रकार से व्यवस्थित होते हैं इनकी पुनरावृत्ति होती रहती है, ठीक है। इस प्रकार के ठोस को क्रिस्टलीय ठोस कहते हैं। बात को समझो, यदि क्रिस्टलीय ठोस के अवयवी कण एक निश्चित प्रकार से व्यवस्थित होते हैं, अगर उन्हें देखिए एक निश्चित प्रकार से व्यवस्थित होते हैं, यानी कि एक निश्चित उनका रूप होता है, ठीक है, वो अगर आप लोग दें छोटा सा तो वो उतने में ही निश्चित रहेंगे, ठीक है। इसकी पुनरावृत्ति होती रहती है, उस निश्चित जो रूप में व्यवस्थित होते हैं उनकी पुनरावृत्ति ऐसे ऐसे होती रहती है। चित्र के साथ समझाऊंगा, बहुत अच्छे से आ जाएगा। इस प्रकार के ठोस को क्रिस्टलीय ठोस कहते हैं। नोट करते रहिए, ठीक है। आप लोग देखिए क्रिस्टलीय ठोस का पहले चित्र देखिए, फिर मैं आप लोगों को एक बार समझा दूंगा, नहीं भूलोगे, ठीक है। तो यहां आप लोग देखिए क्रिस्टलीय ठोस का चित्र, यहां मैंने क्या कहा है, एक निश्चित प्रकार से व्यवस्थित होते हैं और उनकी पुनरावृत्ति होती रहती है। तो यहां आप लोग देखिए मैंने एक बनाया, फिर इनकी पुनरावृत्ति हुई, दूसरा बनाया, ठीक है, ये एक बनाया फिर दूसरा, और ये ऐसे आप लोग देखिए सटे रहते हैं एकदम, मतलब जुड़े रहते हैं, ठीक है, ये मतलब बहुत ही पास पास होते हैं। तो ये होता है स्टूडेंट क्रिस्टलीय ठोस। अब आप लोग चित्र को समझ लीजिए, बस आप लोगों को सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो ये अब आप लोगों को ऐसे नीचे भी बनाना है, ठीक है।
तो क्रिस्टलीय ठोस अगर आप लोगों को समझ में आ गया हो तो आप लोग चित्र को समझ लीजिए, तब आप लोगों को बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चित्र मैं आप लोगों को बना देता हूं ताकि आप लोग समझ जाओ। इधर भी आप लोग ऐसे कर दीजिए तो बेटर रहेगा, ठीक है। तो ये है स्टूडेंट, थोड़ा एक और हम लोग बना लेते हैं। ये यह है स्टूडेंट आपका क्रिस्टलीय ठोस का चित्र, थोड़ा और आप लोग ऐसे बना लीजिए। तो स्टूडेंट ये होता है क्रिस्टलीय ठोस। ऐसे आप लोगों को चित्र बनाना है, लेकिन इसमें हमें दिखाना है अवयवी कण, ठीक है। तो आप लोग यहां बना सकते हैं, इसके अवयवी कण ऐसे उपस्थित होते हैं, देखिए ऐसे आप लोगों को बनाना है, ठीक है स्टूडेंट। तो स्टूडेंट ये है इसका चित्र, आप लोग इसकी जो ये है डंडी को ऊपर थोड़ा बढ़ा दीजिए। तो ऐसे आप लोगों को क्रिस्टलीय ठोस का चित्र बनाना है, ठीक है। ये मैंने इसमें दिखाया है अवयवी कण जो है, तो ऐसे आप लोगों को क्रिस्टलीय ठोस का चित्र बनाना है, ठीक है स्टूडेंट। तो ये था क्रिस्टलीय ठोस। अब देखिए मैंने क्या कहा, क्रिस्टलीय ठोस के अवयवी कण एक निश्चित प्रकार से व्यवस्थित होते हैं। इसके जो अवयवी कण है देखिए एक निश्चित प्रकार से व्यवस्थित हैं, ठीक है। और क्या कह रहा है, इसकी पुनरावृत्ति होती रहती है, यानी कि मैंने यहां ऐसे देखिए कई बार मैंने लगाया है, इसकी पुनरावृत्ति होती रहती है। इस प्रकार के ठोस को क्रिस्टलीय ठोस कहते हैं। इस प्रकार का जो ठोस होगा क्रिस्टलीय ठोस कहते हैं। चित्र आप लोग बनाना समझ लीजिए। अब हम लोग देखेंगे अक्रिस्टलीय ठोस क्या होता है। इसका आप लोग देखिए उदाहरण को समझ लीजिए, इसका एग्जाम्पल क्या होगा क्रिस्टलीय ठोस का, ठीक है। बहुत सारे लोग पूछते हैं, एग्जाम में भी आता है, ठीक है। तो एग्जाम्पल आप लोग देखिए, एग्जाम्पल आप लोग लिख सकते हैं हीरा, हीरा तो आप लोग जानते ही होंगे, चांदी, ये सब क्रिस्टलीय ठोस के उदाहरण हैं, ग्रेफाइट, ठीक है, आदि। तो ये सब स्टूडेंट इसके एग्जाम्पल हैं। तो ये आप लोग समझ गए होंगे। अब हम लोग देखेंगे अगला अक्रिस्टलीय ठोस। अक्रिस्टलीय ठोस लगभग उसका थोड़ा विपरीत है। जैसे आप लोग देखिए अक्रिस्टलीय ठोस, अक्रिस्टलीय ठोस के अवयवी कण अनियमित होते हैं, या आप लोग लिख सकते हैं अनिश्चित होते हैं, ठीक है। जैसे उसमें था उनके अवयवी कण निश्चित होते हैं, इसमें अनियमित होते हैं, ठीक है, कोई उनका नियम नहीं है। और इनकी संरचना लघुपरासी होती है, और उनकी जो संरचना होती है लघुपरासी होती है। इस प्रकार का ठोस अक्रिस्टलीय ठोस कहलाता है। मैंने बहुत छोटे में बताया है, आप लोग नोट करते रहिए, ठीक है। ऐसे में आप लोगों को पार्ट वाइज वीडियो देता रहूंगा। तो इस प्रकार का जो ठोस है अक्रिस्टलीय ठोस कहलाता है। अगर आप लोग चित्र से समझना चाहें तो आप लोग समझ सकते हैं, वो कुछ ऐसे आप लोगों का बना रहेगा।
ठीक है, ऐसे ऐसे आप लोगों का बना रहेगा। ये अक्रिस्टलीय ठोस आप लोग देख सकते हैं। तो ऐसे आप लोगों का बना रहता है क्रिस्टलीय ठोस। ठीक है स्टूडेंट, तो अब इसमें हम लोग अवयवी कण को दिखाएंगे। तो स्टूडेंट मैंने इस प्रकार से इसलिए बनाया क्योंकि ये अनियमित होते हैं, तो मैंने आप लोगों को दिखा दिया। ये है अक्रिस्टलीय ठोस, इनके अवयवी कण देख लीजिए लघु प्रासी होते हैं, यानी कि इनके अवयवी कण आप लोग ऐसे बना सकते हैं। यह है आपका अक्रिस्टलीय ठोस का चित्र। ठीक है, तो चित्र को आप लोग समझ जाओगे तो आप लोगों को सब कुछ समझ में आ जाएगा। ये आपका है अक्रिस्टलीय ठोस का चित्र और क्रिस्टलीय ठोस का चित्र। तो आप लोग ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा ठोस अवस्था क्या होता है। ठीक है, ठोस अवस्था और इनके वर्गीकरण, ठीक है, जो मैंने आप लोगों को बताए हैं, क्रिस्टलीय ठोस, अक्रिस्टलीय ठोस, ठीक है। देखिए क्रिस्टलीय जालक क्या होता है। ठीक है, क्रिस्टलीय ठोसों में अवयवी कणों की एक निश्चित ज्यामिति में त्रिविमीय व्यवस्था होती है, त्रिविम व्यवस्था होती है। इस व्यवस्था को क्रिस्टलीय जालक कहते हैं। मैंने ऑलरेडी आप लोगों को क्रिस्टलीय ठोस के अवयवी कण जो होते हैं निश्चित होते हैं। ठीक है, तो इसी में आप लोग देखिए क्रिस्टलीय ठोसों में अवयवी कणों की एक निश्चित ज्यामिति, यानी कि एक निश्चित ज्यामिति में त्रिविम व्यवस्था होती है, यानी कि उसी निश्चित ज्यामिति में त्रिविम व्यवस्था होती है। इस व्यवस्था को क्रिस्टल ठोस कहते हैं या क्रिस्टलीय ठोस कहते हैं। ठीक है, समझ में आया? अगर अभी नहीं आया है तो मैं आप लोगों को अभी चित्र के साथ समझा दूंगा, सब कुछ समझ में आ जाएगा। मैं आप लोगों को एकक कोष्ठिका पढ़ाने के बाद मैं आप लोगों को चित्र से समझा दूंगा। ठीक है, पहले आप लोग एकक कोष्ठिका समझ लीजिए। देखिए क्रिस्टलीय जालक का जो है एकक कोष्ठिका एक भाग है। ठीक है, जैसे बहुत बड़ा भाग है, मतलब बहुत बड़ा है, तो उसका एक भाग आपका एकक कोष्ठिका है। किसका? क्रिस्टलीय जालक का। ठीक है, और आप लोग समझिए एकक कोष्ठिका, एकक कोष्ठिका क्रिस्टलीय ठोस का एक छोटा सा भाग है। मैंने बताया ना, एकक कोष्ठिका जो है क्रिस्टलीय ठोस का एक छोटा सा भाग है। ठीक है, क्रिस्टलीय ठोस का एक छोटा सा भाग है जिसे तीन विमाओं में बार बार दोहराने पर संपूर्ण जालक का निर्माण होता है। अगर हम उसे तीन विमाओं में बार बार दोहराते जाएं तो आपको संपूर्ण जालक का निर्माण हो जाएगा, संपूर्ण जालक प्राप्त हो जाएगा। बात आती है इसके चित्र की, तो आइए मैं आप लोगों को चित्र से समझा देता हूं, फिर आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगा। स्टूडेंट ये class 12 chemistry है, ठीक है, पार्ट 1, और आप लोग जाके ठीक है देख सकते हैं। ये आपका पृष्ठ नंबर 9 पर, ठीक है, ठोस अवस्था। यहां आप लोग देखिए, ये आपका जो है स्टूडेंट क्रिस्टलीय जालक है। ठीक है, ये चित्र देखिए ध्यान से, इसे बनाना थोड़ा मतलब मुश्किल है, लेकिन आप लोग इसे देखिए, ये क्रिस्टलीय जालक है। ठीक है, ये पूरा, समझे, क्रिस्टलीय जालक है। अगर हम इसके बिंदु की बात करेंगे ये सब, तो ये क्या है, जालक बिंदु है। क्या है स्टूडेंट, जालक बिंदु। अब स्टूडेंट अगर मैंने बताया था एकक कोष्ठिका, ठीक है, तो इसका एक छोटा सा भाग होता है, ये देखिए बीच में बना है कुछ अलग रंग का, ठीक है, ये आपका है एकक कोष्ठिका, ये ठीक है, ये आप लोग देख लीजिए घन के आकार का होता है, ठीक है। यही आपका जो बीच में बना है एक छोटा सा भाग इसका है, इसे हम लोग कहते हैं एकक कोष्ठिका, ठीक है। मैं आप लोगों को दिखा देता हूं, ये एकक कोष्ठिका। तो अभी मैं आप लोगों को एकक कोष्ठिका का एक और चित्र बना के दिखाऊंगा और आप लोगों को समझाऊंगा। एकक कोष्ठिका का देखिए चित्र कैसे बनाते हैं, ठीक है। चित्र को समझिए, आप लोगों को ऐसे एक वर्ग बनाना है, ठीक है, एक वर्ग आप लोगों को ऐसे और बना लेने हैं और ऐसे आप लोग बना दीजिए। यह है आपका स्टूडेंट एकक कोष्ठिका। तो यह है स्टूडेंट आपका एकक कोष्ठिका। अब हम लोग एकक कोष्ठिका के भागों को देखने वाले हैं, ठीक है, उनके कितने प्रकार होते हैं। तो स्टूडेंट जो एकक कोष्ठिका है ये दो प्रकार का होता है। बात को समझो, एकक कोष्ठिका दो प्रकार का होता है। एकक कोष्ठिका क्या होता है, एक एकक कोष्ठिका जो क्रिस्टलीय ठोस का एक छोटा सा भाग है जिसे तीन विमाओं में बार बार दोहराने पर संपूर्ण जालक का निर्माण होता है। अब ये दो प्रकार का होता है। नंबर एक, सरल घनीय एकक कोष्ठिका, बहुत ही इजी है, पहले चित्र को समझो फिर मैं आप लोगों को इसका बताता हूं, ठीक है। परिभाषा, परिभाषा को जानना उतना जरूरी नहीं है जितना आपको चित्र को समझना जरूरी है। देखिए आपको पहले एक एकक कोष्ठिका बनाना है, आप लोगों को पहले एक एकक कोष्ठिका बना लेना है, ठीक है। एकक कोष्ठिका आप लोग बनाना तो जान ही गए होंगे। अब एकक कोष्ठिका बनाने के बाद आप लोगों को क्या करना है, इसके जो कोने कोने पर अवयवी कण को रखना है, ठीक है। जैसे आप लोगों को मैं बता दूं, अवयवी कणों को आप लोगों को रखना है इसके कोने कोने पर, ठीक है। जैसे आप लोग देखिए यहां आप लोगों को रखना है अवयवी कण, इसका कोना है, ठीक है, ऐसे आप लोगों को रखना है। और यहां एक रख दीजिए, यहां एक रख दीजिए, इसके कोनों कोनों पर, ठीक है। देखिए एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ठीक है, आठ।
तो अब देखिए आठ आप लोगों ने रखा। अब इसका आप लोग डिफिनीशन कैसे बनाएंगे? ऐसा जालक कोष्ठिका, ठीक है, ऐसा जालक कोष्ठिका जिसके अवयवी कण कोनों कोनों पर स्थित होते हैं या एकक कोष्ठिका के कोनों कोनों पर स्थित होते हैं। देखिए कोने पर, ठीक है, ये कोने पर स्थित है, तो ऐसे जो कोष्ठिका है उसे सरल घनीय एकक कोष्ठिका कहते हैं। चित्र को समझ लीजिए, चित्र है। अब देखिए ऐसा एकक कोष्ठिका जिसके अवयवी कण, अवयवी कण क्या होते हैं? परमाणु, अणु, आयन, ये सब, ठीक है, कोनों कोनों पर स्थित होते हैं, सरल जालक एकक कोष्ठिका कहलाता है या सरल घनीय एकक कोष्ठिका कहलाता है। चित्र भी देख लो और डिफिनीशन भी देख लो, सबको नोट करते रहिए, ठीक है, नोट आप लोग जरूर बनाइए। अब दूसरा भाग आता है स्टूडेंट, केंद्रित एकक कोष्ठिका। केंद्रित एकक कोष्ठिका स्टूडेंट, केंद्रित एकक कोष्ठिका जो कि तीन प्रकार का होता है। हम लोग इन तीनों का चित्र और डेफिनेशन देखेंगे, इसे आप लोग समझ लीजिए, ठीक है, वो तीन आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखिए केंद्रित एकक कोष्ठिका क्या होता है? ऐसा एकक कोष्ठिका जिसके अवयवी कण, इसमें तो था कोनों कोनों पर स्थित होते हैं, लेकिन इसमें है कोनों के अतिरिक्त अन्य स्थितियों पर भी स्थित होते हैं, केंद्रित एकक कोष्ठिका कहलाते हैं। इसके तीन प्रकार के हैं, तीन प्रकार हैं, कौन कौन सी स्थितियों पर स्थित होते हैं, आइए मैं आप लोगों को चित्र और परिभाषा के साथ समझाता हूं, ठीक है। डिफिनेशन तो समझ में आ गया होगा। अब इनके तीन भाग को अगर आप लोग समझ लेते हैं तो बहुत ही इजी है, आप लोगों को I hope समझ में तुरंत आ जाएगा। तो स्टूडेंट अब हम लोग केंद्रित एकक कोष्ठिका के तीनों भागों को देखने वाले हैं, उनके चित्रों को देखने वाले हैं। अगर मैं बता दूं इसके पीछे के आप लोगों को समझ में नहीं आए होंगे तो आप लोगों ने पार्ट वन वीडियो जरूर नहीं देखा होगा, तब नहीं आ रहा होगा, ठीक है। तो पार्ट वन देखिए, तब आप लोग पार्ट टू समझिए, फिर मैं पार्ट थ्री जल्द ही अपलोड कर दूंगा। तो केंद्रित एकक कोष्ठिका के तीन भाग होते हैं, कौन कौन से? अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका। अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका क्या होता है, पहले मैं आप लोगों को चित्र से समझा दूं, तब आप लोग इसे जान जाओगे, तुरंत जान जाओगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। पहले आप लोगों को एक एकक कोष्ठिका बनाना है, ठीक है। आप लोग एक एकक कोष्ठिका बना लीजिए, एक एकक कोष्ठिका। अब ये तो आप लोगों को पता ही है कि इसके कोनों कोनों पर जो है स्थित है कौन, अवयवी कण। तो कोनों कोनों पर आप लोग इसे स्थित कर दीजिए, ठीक है, और यहां एक, यहां एक। अब इसमें क्या कहना है, ऐसा एकक कोष्ठिका जिसके अवयवी कण कोनों कोनों पर स्थित होने के अतिरिक्त केंद्र पर भी स्थित हो। कहां स्टूडेंट? केंद्र, यानी कि कोनों कोनों पर स्थित हो लेकिन केंद्र पर भी स्थित हो, तो ऐसा एकक कोष्ठिका अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका कहलाता है। देखिए ऐसा एकक कोष्ठिका जिसके अवयवी कण कोनों कोनों पर स्थित होने के अतिरिक्त केंद्र पर भी स्थित हो, ऐसा एकक कोष्ठिका आपका अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका कहलाता है। देखिए मैं आप लोगों को बताता हूं, ऐसा एकक कोष्ठिका जिसके अवयवी कण कोनों कोनों के अतिरिक्त या कोने के अतिरिक्त केंद्र पर भी स्थित हो, अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका कहलाता है। समझने में कोई दिक्कत हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आप लोगों को अगले वीडियो में और भी अच्छे से बताऊंगा। फलक एकक कोष्ठिका, फलक एकक कोष्ठिका, एक बात बताओ कि आपका जो एकक कोष्ठिका है या इसे हम लोग घन कह सकते हैं, ठीक है, इसके कितने फलक होते हैं? फलक, ठीक है, इसके स्टूडेंट छह फलक होते हैं, ठीक है, छह फलक, और छह फलक होते हैं तो आप लोग देखिए छह फलक और कोनों कोनों पर स्थित होते हैं, ठीक है, यानी कि ऐसा एकक कोष्ठिका जिसके अवयवीकण कोनों के अतिरिक्त एकल कोष्ठिका के फलक पर भी स्थित हो, यानी कि उनके जो फलक हैं उस पर भी स्थित हो। मैं चित्र आप लोगों को समझा देता हूं। अब स्टूडेंट समझिए बात को, यहां आप लोग पहले परिभाषा को समझ लीजिए। ऐसा एकक कोष्ठिका जिसके अवयवीकण कोनों के अतिरिक्त एकल कोष्ठिका के फलक पर भी स्थित हो, ठीक है, तो समझ में आया। तो ऐसे स्टूडेंट आप लोगों को एकक कोष्ठिका बनाना है और उनके जो कोनों कोनों पर स्थित होते हैं अवयवीकण उसे दर्शाना है। फिर हमें छह फलकों पर दर्शाना है, यानी कि छह हमें और दर्शाना है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बता दूं, छह आप लोगों को देखिए यहां आपके एक ऊपर का है, एक पीछे का है, दो, एक ये तीन, एक ये चार, ठीक है। अब इधर आप लोग देखिए एक ये पांच और एक इधर का होता है, ठीक है, छह। तो ये आपके छह आपके फलकों पर अवयवीकण है, ठीक है। तो ये होते हैं आपके कौन से फलक एकक कोष्ठिका। अगला आपका आता है अंतः एकक कोष्ठिका, ठीक है, अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका। समझो इसको, बहुत इजी है। आप लोगों को क्या करना है, एक एकक कोष्ठिका लेना है, ठीक है, और विपरीत फलकों पर आपको अवयवीकण रखने हैं। जैसे इसमें अवयवीकण कोनों के अतिरिक्त किसी दो विपरीत फलकों पर उपस्थित होते हैं। इनके जो अवयवीकण हैं वो कोनों के अतिरिक्त किसी दो विपरीत फलक पर स्थित होते हैं, ठीक है। अब जैसे आप लोग समझ लीजिए विपरीत फलक आप लोग तो जानते ही होंगे, अगर आप लोग फलक जानते हैं तो विपरीत फलक भी जानते होंगे, ठीक है। तो ये आप लोग देख लीजिए ये चित्र, और यहां हम लोग कोनों कोनों पर इसे स्थित कर देते हैं, एक दो तीन, आइए हम लोग इसको बनाते हैं। तो ये स्टूडेंट आप लोग समझ लीजिए, ये आपके हैं कोनों कोनों पर स्थित अवयवी कण और आपका एकल एकक कोष्ठिका। अब इसमें कह रहा है कि विपरीत फलकों पर, अगर मैं इसके ऊपर का एक फलक लूं तो इसके विपरीत नीचे का एक फलक लूं, ये आपका हो गया चित्र। विपरीत फलकों पर आपको स्थित कराना है तो ये ऊपर का एक फलक नीचे का एक फलक यानी कि विपरीत फलक हो गया। तो आइए देखते हैं ठोसों में संकुलन। स्टूडेंट देखिए, पहले ठोसों में जो अवयवी कण होते हैं इस प्रकार से व्यवस्थित होते हैं कि उनके मध्य रिक्त स्थान बहुत कम होता है। इस संरचना को ठोसों में संकुलन कहते हैं। समझो आप लोग, देखिए ठोसों में जो अवयवी कण होते हैं, ठीक है, वो बहुत पास पास होते हैं, मतलब इस प्रकार से व्यवस्थित होते हैं कि उनके मध्य जो खाली स्थान होता है बहुत कम होता है, यानी कि एक दूसरे से मतलब बहुत पास पास होते हैं, इसलिए इनके मध्य जो है खाली स्थान बहुत कम होता है। इस संरचना को ठोसों में संकुलन कहते हैं, ठीक है। ठोसों में संकुलन का परिभाषा समझ में आया तो हम लोग आगे बढ़े, ठीक है। ठोसों में अवयवी कण इस प्रकार से व्यवस्थित होते हैं कि उनके मध्य जो रिक्त स्थान होता है बहुत ही कम होता है। देखिए ठोसों के मध्य रिक्त स्थान बहुत कम होता है, इसलिए वो ठोस होते हैं, तो इस संरचना को ठोसों में संकुलन कहते हैं। अब आइए मैं आप लोगों को बताता हूं, ठोस गोले के समरूप में संरचना निर्मित की जा सक की जाती है। कितनी? तीन संरचनाएं, ठीक है। देखिए कौन कौन सी, एक विमीय निबिड़ संकुलन, एक विमीय निबिड़ संकुलन, नंबर सेकंड द्विविमीय निबिड़ संकुलन, नंबर थर्ड त्रिविमीय निबिड़ संकुलन। स्टूडेंट ये सब टॉपिक आपके छोटे छोटे क्वेश्चन में आते हैं, तो आप लोग ध्यान से देखते रहिए, ठीक है। देखिए पहला एक विमीय निबिड़ संकुलन क्या होता है, आइए मैं आप लोगों को बताता हूं, अच्छे से समझिए। देखिए एक विमीय निबिड़ संकुलन क्या कहता है, एक विमीय निबिड़ संकुलन, एक विमीय निबिड़ संकुलन की संरचना में गोलों जो होते हैं, गोला, गोले को व्यवस्थित करने का एक ही विधि है। यानी कि जो आपका एक विमीय निबिड़ संकुलन है उसमें जो गोला होता है उसे व्यवस्थित करने का केवल एक ही विधि है, एक ही पंक्ति में एक दूसरे को स्पर्श करते हुए रखा जाए। आप लोगों को समझ लीजिए परिभाषा नहीं आया, अब मैं आप लोगों को चित्र बना के दिखाऊंगा, फिर आप लोगों को परिभाषा याद करने में कोई दिक्कत ही नहीं होगा। तो देखिए स्टूडेंट इसका चित्र कैसे बनेगा। यहां आप लोगों को एक पंक्ति बनाना है, एक लाइन ऐसे, ठीक है, और उसमें हमें इन्हें ले जाना है, लेकिन एक दूसरे को स्पर्श करें। क्या करें? एक दूसरे को स्पर्श करें। जो एक गोला है दूसरे गोले को स्पर्श करे, दूसरा गोला तीसरे गोले को, ठीक है, ऐसे स्पर्श करें।
तो चित्र को समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो स्टूडेंट यहां आप लोग देख सकते हैं एक गोला दूसरे गोले को स्पर्श करता है, दूसरा तीसरे को, ठीक है। तो ऐसे आप लोगों को चित्र बनाना है और एक ही पंक्ति में, यानी कि ये एक ही लाइन में हो। अब देखिए परिभाषा क्या है, एक विमीय निबिड़ संकुलन की संरचना में गोलों को व्यवस्थित करने का केवल एक ही विधि है, कौन सी? एक ही पंक्ति में एक दूसरे को स्पर्श करते हुए रखा जाए, एक ही पंक्ति में एक दूसरे को स्पर्श करते हुए रखा जाए, ठीक है। तो परिभाषा तो समझ में आ गया। अब एक बात आता है कि इसके उपसह संयोजन की संख्या कितनी होती है। मैंने नीचे लिखा है उपसह संयोजन की संख्या। देखिए एक गोले को जितना ज्यादा मतलब गोले टच करें उतना उनका उपसह संयोजन क्षमता होता है, यानी कि उपसह संयोजन होता है। देखिए अगर मैं देखूं यहां तो यहां एक यहां टच कर रहा है, एक यहां, अगर देखा जाए तो दो से ज्यादा कहीं टच नहीं हो रहे हैं, ठीक है। यहां अगर देखा जाए तो यहां भी एक इसे एक इसे, तो दो, तो इसकी उपसह संयोजन संख्या कितनी होगी, दो होती है, ठीक है। उपसह संयोजन दो होता है। तो आप लोगों को एक विमीय निबिड़ संकुलन तो समझ में आ गया होगा, ठीक है। समझ में आ गया हो तो हम आगे बढ़े द्विविमीय निबिड़ संकुलन के लिए। तो इसे नोट कर लीजिए, फिर मैं आगे देखता हूं। ये जो आपका द्विविमीय निबिड़ संकुलन है आप लोगों को हार्ड जरूर लगेगा, लेकिन ध्यान से समझिए, मैं आप लोगों को अच्छे से समझा दूंगा, ठीक है। देखिए द्विविमीय निबिड़ संकुलन जो होता है उसकी संरचना दो प्रकार से व्यक्त की जाती है। देखिए अभी मैंने बताया एक विमीय निबिड़ संकुलन को केवल एक प्रकार से, और द्विविमीय निबिड़ संकुलन को हम लोग दो प्रकार से उनकी संरचना बना सकते हैं। यहां ऊपर देख सकते हैं द्विविमीय निबिड़ संकुलन संरचना को दो प्रकार से व्यक्त किया जा सकता है। नंबर एक, द्विविमीय में वर्ग निबिड़ संकुलन, इसे हम लोग वर्गाकार निबिड़ संकुलन भी कहते हैं। तो द्विविमीय में वर्ग निबिड़ संकुलन क्या होता है पहले इसे समझिए, फिर तो चित्र मैं आप लोगों को अच्छे से समझा दूंगा, ठीक है। यहां आप लोग देखिए, इसमें द्वितीय पंक्ति को प्रथम पंक्ति के संपर्क में, इसमें जो द्वितीय पंक्ति होता है उसे प्रथम पंक्ति के संपर्क में इस प्रकार रखा जाए कि द्वितीय पंक्ति के गोले प्रथम पंक्ति के गोले के ठीक ऊपर हों। समझो, बहुत ही इजी है। तो आइए मैं आप लोगों को चित्र समझाता हूं। देखिए कहता है इसमें द्वितीय पंक्ति के, जो आपका द्वितीय पंक्ति को प्रथम पंक्ति के संपर्क में इस प्रकार रखा जाए कि द्वितीय पंक्ति के गोला, जो द्वितीय पंक्ति का गोला है प्रथम पंक्ति के ठीक ऊपर हो, यानी कि आप लोगों को एक गोले का पंक्ति बनाना है, ठीक है। तो मैं आइए बना देता हूं।
ऐसे आप लोगों को बनाना है जो एक दूसरे को स्पर्श करे। एक पंक्ति जो मैंने आप लोगों को एक विमीय निबिड़ संकुलन में बताया है, वही यहां आप लोगों को बनाना है। अब इसके ऊपर आप लोगों को ऐसे देखिए, इसके ठीक ऊपर होना चाहिए, इसके ठीक ऊपर, ठीक है, बगल नहीं होना चाहिए। जिस प्रकार से मैं बना रहा हूं ऐसे आप लोग अपने नोट कॉपी में बनाइए, ठीक है, फेयर बना लीजिए और उसमें आप लोग नोट करते रहिए जो जो मैं समझाता हूं। तो ऐसे इसके ठीक ऊपर आप लोगों को बनाना है, ऐसे आप लोगों को बना लेना है, ठीक है। ये मैंने चार बना लिए हैं एक दूसरे के ऊपर, और देखिए एक पंक्ति देखिए ये दूसरे को ऊपर तीसरे ऐसे बनाना है और एक दूसरे को स्पर्श करे, ठीक है। अब हम इसे कैसे पहचाने कि ये आपका वर्गाकार निबिड़ संकुलन है, ठीक है। तो आइए मैं आप लोगों को बताता हूं इसे हम लोग कैसे पहचानेंगे। तो अगर हम देखिए जैसे इसके जो केंद्र को मिलाएं तो एक वर्ग बनेगा। जैसे मैं आप लोगों को बताता हूं कैसे बनेगा। यहां अगर मैं इसका केंद्र ले लूं, ठीक है, इसका केंद्र ले लूं, ठीक है, इसे मैं मिला देता हूं, मिल गया, ठीक है। अगर मैं इसका केंद्र ले लूं तो इसे मैं मिला दूं, ये इसका केंद्र ले लूं तो इसे मिला दीजिए। अब इसे हम लोग मिला देंगे तो ये देखिए एक वर्ग बन जाता है, ठीक है। अगर हम कितने एक दो तीन चार, चार गोले को केंद्रों को मिलाते हैं तो एक वर्ग बन जाता है, ठीक है। तो ये आपका चित्र है किसका, ए द्विविमीय निबिड़ संकुलन यानी कि वर्गाकार निबिड़ संकुलन का। अगर हम इसका उपसह संयोजन जो होता है उससे देखें, आइए मैं आप लोगों को बताता हूं उपसह संयोजन। तो आप देख सकते हैं, आप लोग देखिए इसमें एक गोला कितने गोले को टच कर रहा है। बस अगर मैं इसकी बात करूं इसकी, तो एक गोला देखिए मैं इस गोले की बात करता हूं ये, ठीक है। देखिए एक गोला इसे टच किया, दो तीन चार, तो इसकी जो उपसह संयोजन होगी चार होती है, उपसह संयोजन चार होता है, चार होती है, ठीक है। तो आप लोग इसे याद रखना, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम इसे दो प्रकार से बना सकते थे। तो एक आता है आपका द्विबिंब में, जो आपका द्विबिंबीय में या द्विबिंब में षटकोणीय निबिड़ संकुलन, यानी कि उसे हम लोग कहते थे वर्ग निबिड़ संकुलन, इसे हम लोग षटकोणीय निबिड़ संकुलन कहेंगे। देखिए इसमें द्वितीय पंक्ति को प्रथम पंक्ति के संपर्क में इस प्रकार रखा जाए, सेम वैसे ही है।
केवल थोड़ा सा चेंज है कि द्वितीय पंक्ति के गोले प्रथम पंक्ति के गोले के अवनमनों में ठीक आ जाएं, अवनमनों में ठीक आ जाएं और उसमें ठीक ऊपर आ जाएं, ठीक है। तो इतना ही आप लोगों को अंतर लगाना है, यहाँ ठीक ऊपर ऊपर वाले में और इसमें अवनमनों में आ जाएं, ठीक है। तो आइए मैं आप लोगों को अवनमन बताता हूं, ठीक है। तो यहाँ आप लोग पहले गोला बना लीजिए एक पंक्ति में, तो आप लोगों को समझ में तो आ ही रहा होगा, ठीक है। बहुत ही इजी है अगर आप लोग ध्यान से समझ रहे होंगे तो। यहाँ आप लोग ध्यान दीजिए और समझिए। तो ऐसे आप लोगों को बनाना है, एक और अच्छे से बना दीजिए, ठीक है। अब आप लोगों को क्या करना है, इनके अवनमनों में आप लोगों को ले जाना है, ठीक है। जैसे इनके अवनमन, ये बीच में जो है इसके अवनमन है, तो इसके बीच में हमें ले जाना है, ठीक है। एक दूसरे को टच करें तो इनके बीच में आप लोगों को ऐसे बनाना है ये, ठीक है, इनके बीच में होने चाहिए। तो इनके अवनमनों में आप लोगों को बनाना है ये, ऐसे आप लोगों को बनाना है। तो स्टूडेंट ऐसे आप लोगों को इनके अवनमनों में गोला बनाना है, देखिए इनके अवनमनों में, ठीक है। तो ऐसे आप लोगों को बनाना है। अब हम कैसे जाने कि ये द्विबिंब षटकोणीय निबिड़ संकुलन है, आप लोग समझिए कैसे जानेंगे, मैं आप लोगों को बताता हूं। आप लोग यहां एक मतलब केंद्र मानिए, इसे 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 इसे, ठीक है, मैंने यहां मान लिया। अब हम इन केंद्रों को मिला देंगे, तो आप लोग ऐसे इसे मिला दीजिए, ठीक है, मैं मिला देता हूं। तब आप लोग देखिए कौन सी संरचना बनती है, जो संरचना बनेगी वही आप लोग समझ समझ जाएंगे। देखिए ये आपका बन गया एक षटकोण, तो इसलिए हम लोग इसे कहते हैं द्विबिंब में षटकोणीय निबिड़ संकुलन, क्योंकि ये षटकोण बनता है तो इसलिए हम लोग इसे षटकोणीय निबिड़ संकुलन कहते हैं। तो ये आपका हो गया द्विबिंब में। अब हम लोग त्रिबिंब में देखेंगे। तो स्टूडेंट अब हमारा तृतीय निबिड़ संकुलन आता है, ठीक है, त्रिबिंबीय निबिड़ संकुलन। देखिए तृतीय निबिड़ संकुलन या त्रिबिंबीय निबिड़ संकुलन। तृतीय निबिड़ संकुलन की संरचना दो प्रकार से व्यक्त की जा सकती है, ठीक है। देखिए द्विबिंबीय वर्ग निबिड़ संकुलन परतों से त्रिबिंबीय निबिड़ संकुलन। देखिए इस प्रकार से बना जालक सामान्य घनीय और उनकी एकक कोष्ठिका आर्ध एकक कोष्ठिका होती है, ठीक है। तो ये आप लोग समझ लेना। और यहां आपका आता है द्विबिंबीय षटकोणीय निबिड़ संकुलन परतों में त्रिबिंब निबिड़ संकुलन, ठीक है। तो देखिए द्विबिंबीय परत को प्रथम परत के ऊपर रखना, इसमें दो प्रकार की रिक्तियां उत्पन्न होती हैं, दो प्रकार की रिक्तियां उत्पन्न होती हैं। नंबर एक, आप लोग समझिए कौन कौन सी रिक्तियां उत्पन्न होती हैं, ठीक है। नंबर एक आपका है चतुष्फलकीय रिक्ति, चतुष्फलकीय रिक्ति, ठीक है, ये आप लोग याद कर लेना। नंबर एक रिक्ति है चतुष्फलकीय रिक्ति, ठीक है। अगर आप इसकी परिभाषा की बात करें तो आप लोग छोटा सा लिख लेना, यह चार गोलों से मिलकर बनने वाली रिक्ति है। यानी कि ये कितनी गोलों से मिलकर बनती है, चार गोलों से मिलकर बनती है, ऐसे आप लोग लिख लेना, ठीक है। अगर हम इसके चित्र की बात करें तो कैसे चार गोलों से मिलकर बनती है, आप लोग यहां देखिए, ये आपका है एक गोला, ये है आपका दूसरा गोला, ये है आपका तीसरा गोला, ये चौथा गोला आप लोगों को कहां लगाना है, इनके बीच में ये, ठीक है। तो ये हो जाता है आप लोगों का चतुष्फलकीय रिक्ति, यानी कि चार गोलों वाला रिक्ति। अब दूसरा रिक्ति आपका कौन है, दूसरा दूसरा है अष्टफलकीय रिक्ति। अष्टफलकीय रिक्ति, अष्टफलकीय रिक्ति क्या होता है, देखिए यह छह गोलों से मिलकर बनने वाला रिक्ति है, छह गोलों से मिलकर। कैसे ये छह गोलों से मिलकर बनने वाली रिक्ति है, कैसे आप लोग देखिए, आप यहां एक गोला बनाइए, दूसरा गोला बनाइए, तीसरा गोला बनाइए, चौथा गोला बनाइए, ठीक है। अगर छह गोला है तो आप लोग यहां देखिए, इनके बीच में आप लोगों को एक ऐसे बनाना है ये, और यहां इनके बीच में, तो ये हो जाता है आप लोगों का अष्टफलकीय रिक्ति। तो मैंने आप लोगों को एक निबिड़ संकुलन, द्विनिबिड़ संकुलन और त्रिनिबिड़ संकुलन पढ़ा दिया। अब आप लोग देखिए, ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। Student welcome back to my channel. Student हमारा चैप्टर नंबर फर्स्ट ठोस अवस्था चल रहा है। मैंने आप लोगों को ठोसों में संकुलन का topic क्लियर kara diya है, ठीक है। तो आप लोग नहीं देखे हो तो जरूर देखना, आप लोगों के लिए एक प्लेलिस्ट है chemistry का, उसमें लगा है, जरूर देखना। और आइए आज हम लोग देखते हैं क्रिस्टलों में दोष। क्रिस्टल जो होते हैं वो तो एक निश्चित रूप में व्यवस्थित होते हैं, लेकिन उसमें भी दोष होते हैं। तो आइए देखते हैं क्रिस्टलों में दोष। बहुत ही इजी है। क्रिस्टलों में दोष उनकी अव्यवस्था के कारण या अशुद्धि के कारण क्रिस्टलों में दोष होता है। देखिए क्रिस्टलों में जो दोष होते हैं उनकी अव्यवस्था, वो मतलब एक निश्चित रूप से व्यवस्थित होते हैं, लेकिन क्रिस्टलों में दोष उनकी अव्यवस्था यानी कि उनकी व्यवस्था जो हो अच्छी ना हो के कारण या अशुद्धि के कारण, यानी कि किसी अशुद्धियां को मिला दिया जाए उनके कारण क्रिस्टलों में दोष उत्पन्न होता है। तो इसे हम लोग कहते हैं क्रिस्टलों में दोष, ठीक है। तो आप लोग इसे समझ गए। बहुत ही बड़ा topic है, आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ही ज्यादा, ठीक है। तो आप लोग ध्यान से देखते रहिए।
अब जो आपका दोष होता है, दोष, यहां मैं आप लोगों के लिए एक अच्छी सी सारणी बनाता हूं, दोष, ठीक है। दोष आप लोगों का दो प्रकार का होता है, अब आप लोग समझिए, ठीक है। दोष आप लोगों का दो प्रकार का होता है, कौन कौन सा? नंबर एक बिंदु दोष, मैं सबका भी डिफिनीशन बताऊंगा, ठीक है, बहुत ही अच्छे से समझाकर। बिंदु दोष क्या होता है अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा। बिंदु दोष। नंबर टू आपका है रेखीय दोष, ठीक है, बिंदु दोष और रेखीय दोष, ये दो दोष हैं, ठीक है, इतना तो समझ में आ गया होगा। अब आपका जो बिंदु दोष है ये दो प्रकार का होता है। बिंदु दोष आप लोगों का दो प्रकार का होता है। एक होता है रस समीकरण मितीय दोष, ध्यान से समझिए, एक होता है रस समीकरण मितीय दोष, ठीक है, मितीय दोष, और दूसरा होता है स्टूडेंट आरस समीकरण मितीय दोष, आरस समीकरण समीकरण मितीय दोष, ठीक है। ये दो होते हैं बिंदु दोष के प्रकार। बहुत ही इजी है सब कुछ, नाम से मत डरिए, ठीक है। ये होता है रस समीकरण मितीय दोष, ये होता है आरस समीकरण मितीय दोष। अब यहाँ इनके भी प्रकार होते हैं, रस समीकरण मितीय दोष और आरस समीकरण मितीय दोष। देखिए रस समीकरण मितीय दोष सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए। ये आपका होता है चार प्रकार का, एक दो तीन चार, ठीक है। कौन कौन सा? पहला है आप लोगों का स्टूडेंट शाटकी दोष, आप लोगों ने पढ़ा होगा, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। इसके बाद आपका रिक्तिका दोष, रिक्तिका दोष। इसके बाद है फ्रैंकलैंड दोष, फ्रैंकलन दोष। इसके बाद है आपका अंतिम नंबर अंतःकाशी दोष, अंतःकाशी फ्रैंकल दोष, अंतःकाशी दोष, ठीक है। ये चार प्रकार के होते हैं, बट ये आपके केवल दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से, ये मैं आप लोगों को बताऊंगा। ये आपके दो प्रकार के होते हैं। नंबर एक धातु अधिक दोष, यानी कि जिसमें धातु की अधिकता होती है, धातु अधिक्य दोष, ठीक है। और दूसरा होता है धातु न्यूनता दोष, धातु न्यूनता दोष। अभी मैं सबको पढ़ाने वाला हूं एक एक स्टेप से, ठीक है। तो पहले आप लोग समझिए, दोष दो प्रकार के होते हैं, बिंदु दोष, रेखीय दोष। बिंदु दोष दो प्रकार का होता है, रस समीकरण मितीय दोष, आरस समीकरण मितीय दोष। रस समीकरण मितीय दोष चार प्रकार का, साटकी दोष, रिक्तिका दोष, फ्रैंकल दोष, अंतराकाशी दोष। और ये आपका दो प्रकार का, धातु अधिक दोष एंड न्यूनता दोष, ठीक है। ये आपका दो प्रकार का होता है। अगर हम इसमें बात करें तो आपका साटकी दोष और फ्रैंकल दोष सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, तो आप लोग लास्ट तक देखते रहिए, ठीक है। तो बात आती है हमारा बिंदु दोष क्या होता है, ठीक है। पहला हमारा topic है बिंदु दोष, ठीक है। तो देखिए बिंदु दोष क्या होता है। अवयवी कणों की व्यवस्था में विचलन होने से उत्पन्न दोष बिंदु दोष कहलाता है। ध्यान से समझो, ठीक है। मैं यहां कोई अवयवी कण ले रहा हूं, नीचे मैं आप लोगों को समझा देता हूं। ये है, मैं यहां एक प्रकार से समझा देता हूं, ठीक है, गोला। अगर इनके एक यानी कि एक में कोई मतलब दोष होता है तो उसे बिंदु दोष कहते हैं। जैसे किसी एक में विचलन होता है, मतलब अवयवी कणों में विचलन होता है, तो इससे जो दोष उत्पन्न होता है उसे बिंदु दोष, यानी कि किसी एक में, ठीक है, हर में नहीं, केवल एक में। तो अवयवी कणों की व्यवस्था में विचलन होने से उत्पन्न दोष को बिंदु दोष कहते हैं। किसी एक में अगर दोष उत्पन्न हो जाता है तो उसे क्या कहते हैं, बिंदु दोष, ठीक है। अगर हम बात करें रेखीय दोष की, तो जालक के पूर्ण पंक्ति में, पूरे पंक्ति में, जो पूरा पंक्ति है में उत्पन्न दोष को रेखीय दोष कहते हैं। अगर पूरे में कोई दोष उत्पन्न हो जाता है, इस पूरे में, ठीक है, तो उसे हम लोग रेखीय दोष कहते हैं, ठीक है। अब बात आती है आपका बिंदु दोष और रेखीय दोष। अब बिंदु दोष आपका दो प्रकार का होता है, आइए मैं आप लोगों को बताता हूं, ठीक है। पहला रस समीकरण मितीय दोष, रस समीकरण मितीय दोष, ठीक है। इसमें क्या कह रहा है आप लोग ध्यान से समझिए। यह दोष ऐसा दोष होता है, यह दोष जो होता है ऐसा दोष होता है कि दोष के पहले तथा दोष के बाद प्लस तथा माइनस का अनुपात समान होता है। इसमें जो प्लस और माइनस के अनुपात समान होते हैं, ठीक है। मैं आप लोगों को अभी एग्जांपल छोटा सा बताऊंगा। देखिए, अगर दोष के पहले यानी कि दोष ना हुआ हो तो भी उनके अनुपात समान होंगे, अगर दोष हो जाता है तो भी उनके अनुपात समान होते हैं। जैसे यहां मैं एक छोटा सा समझा देता हूं। मैंने लिया दस एन ए, ये प्लस होता है, और ये आपका टेन सी एल माइनस, यहां मैं दिखा देता हूं सी एल माइनस, तो यहां अनुपात आपके टेन अनुपात टेन है, तो यानी कि समान है, सॉरी स्टूडेंट टेन अनुपात टेन। अगर मैं इसमें एक एक मतलब दोष हूं तो एक एक का, तो ये नाइन और ये भी आपका नाइन सी एल हो जाएगा, तो ये भी आपका नाइन अनुपात नाइन, यानी कि ये कट कर एक अनुपात एक में आ जाएंगे और ये भी कट कर एक अनुपात एक, एक में आ जाएंगे। तो ये था छोटा सा एग्जाम्पल, ठीक है।
अब ये आपका चार प्रकार का होता है, मैंने बता दिया है साटकी दोष, ठीक है। पहले मैं आप लोगों को बताता हूं साटकी दोष क्या होता है। देखिए मैं आप लोगों को पहले चित्र समझाऊंगा, फिर आप लोग साटकी दोष समझ जाओगे, ठीक है। यहां आप लोगों को एक क्रिस्टल बनाना है, ठीक है। जैसे मैं यहां आप लोगों को समझा देता हूं, अभी आप लोगों को साटकी दोष बिल्कुल समझ में आ जाएगा, आप लोगों को कुछ ऐसा नहीं कि नहीं समझ में आएगा, ठीक है। ऐसे आप लोगों को बनाना है। यहां आप लोगों को करना है A plus B minus A plus B minus, और यहां आप लोग समझिए, यहां इसके विपरीत इसके नीचे लिखना है, जैसे ए है तो बी आपको माइनस लिखना है, A plus B minus A plus, ठीक है। यहां आपका ए प्लस रहेगा, B minus A plus B minus, यहां आपका B minus A plus B minus A plus, ठीक है। इतना समझ में आया? तो अब आप लोग यहां समझिए, यहां अगर हम इस दोष में एक धनायन, एक धनायन इसको, चाहे जिसको, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि एक को, मतलब चाहे आप इस धनायन को ले सकते हैं चाहे जिसको, ठीक है। और एक ऋणायन, मैं इस ऋणायन को ले रहा हूं, ठीक है। एक धनायन एक ऋणायन को इनके स्थान से लुप्त कर दिया जाए, दोनों समान मात्रा में एक एक हैं, तो इन दोनों को इनके स्थान से लुप्त करने का अर्थ है गायब कर दिया जाए, लुप्त कर दिया जाए। तो यहां आपका एक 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 रिक्त स्थान आ जाएगा, एक एक आपका रिक्त स्थान आ जाएगा, एक एक आपका रिक्त स्थान आ जाएगा। इसी रिक्त स्थान को, जो आपका ये रिक्त स्थान है, यहां से देखिए आपका ये ए चला गया, बी चला गया, ठीक है। तो यहां आपका रिक्त स्थान आ गया। इसी रिक्त स्थान को हम लोग साटकी दोष कहते हैं, ठीक है। इस रिक्त स्थान को हम लोग क्या कहते हैं, साटकी दोष, ठीक है। अब मैं आप लोगों को दिखाता हूं थ्योरी। साटकी दोष क्रिस्टलों में ऐसा दोष होता है जिसमें धनायन, मैंने बताया धनायन तथा ऋणायन, एक ऋणायन को समान संख्या में, समान है एक एक है, समान संख्या में लुप्त होते हैं। इसे हम लोग समान संख्या में लुप्त कर दें या गायब कर दें, तो लुप्त होने से उत्पन्न दोष को साटकी दोष कहते हैं। इन्हें जो लुप्त होने से उत्पन्न दोष को साटकी दोष कहते हैं। समझ में आया? चित्र तो आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आप लोग इसे नोट कर लीजिए, आप लोग ले सकते हैं स्क्रीनशॉट। साटकी दोष क्रिस्टलों में ऐसा दोष होता है जिसमें धनायन तथा ऋणायन समान संख्या में अपने स्थान से लुप्त हो जाते हैं। लुप्त होने से उत्पन्न दोष साटकी दोष कहलाता है। अब आता है नंबर टू दोष, आपका आता है रिक्तिका दोष, ठीक है। रिक्तिका दोष आप लोग यहां देख सकते हैं, लेकिन मैं आप लोगों को पहले चित्र को समझाता हूं, ठीक है। यहां आप लोगों को अवयवी कणों को लेना है, ठीक है, अवयवी कण कुछ भी ले सकते, जैसे ये अब आपके अवयवी कण है, ठीक है स्टूडेंट, आप लोग समझ लीजिए ये सब आपके अवयवी कण है, ठीक है। अब इस अवयवी कणों को इनके स्थान से, जैसे ये है, इनके स्थान से बाहर कर दिया जाए, जैसे इन दोनों को इनके स्थान से बाहर कर दिया जाए, ठीक है, तो यहाँ क्या होगा, एक रिक्त स्थान हो जाएगा। अगर बात समझो, अगर आपका क्या होता है, परिवार है पांच लोगों का, इसमें से किसी एक को बाहर कर दिया जाए तो वहां एक रिक्त स्थान होगा। जैसे उनका स्थान जो होगा, जिस कमरे में रहते हैं वो कमरा खाली हो जाएगा, ठीक है, यानी कि रिक्त स्थान हो जाएगा। तो इसका अर्थ है वहां एक रिक्त स्थान हो जाएगा। उसी रिक्त स्थान को रिक्तिका दोष कहते हैं। जो कमरा खाली उसे दोष कहते हैं, कौन सी, रिक्तिका दोष। तो इन अवयवी कणों को अगर हम बाहर कर देते हैं तो यहाँ रिक्त स्थान हो जाता है। तो इसी रिक्त स्थान को क्या कहते हैं, रिक्तिका दोष, ठीक है, बहुत इजी है। यदि क्रिस्टल जालक में अवयवी कण अपने स्थान से बाहर निकल जाएं, यानी कि इनके स्थान से इन्हें बाहर कर दिया जाए, तो उत्पन्न दोष रिक्तिका दोष कहलाता है। तो इससे जो उत्पन्न दोष होता है रिक्तिका दोष कहलाता है, ठीक है। तो ये हमारा शाटकी दोष और रिक्तिका दोष समाप्त होता है। अगला दोष आता है फ्रैंकल दोष, ठीक है। फ्रैंकल दोष को समझने से पहले चित्र को समझो, ठीक है। फ्रैंकल दोष को समझने से पहले चित्र को समझो। देखिए चित्र बहुत ही इजी है स्टूडेंट, मैंने एक क्रिस्टल बनाया है, ठीक है, बात को समझो। यहां आपके A plus B minus A plus B minus ये सब अवयवी कण है, ठीक है। अब क्या हो, ये सब एक आयन है। आयन कौन से है, प्लस माइनस आयन, ठीक है स्टूडेंट। तो आप लोग समझो, अगर मैं पूछूं कि ये जो इनके बीच में खाली स्थान है, जैसे यहां मैंने फिलहाल आगे पढ़ाया था, यहां इनके बीच में जो खाली स्थान है उसे क्या कहते हैं, अगर आप लोग जानते हो तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन नहीं जानते हो तो मैं आप लोगों को बताता हूं, अंतःकाशी दोष, यानी कि यहाँ जो बीच में होता है उसे अंतःकाशी स्थान कहते हैं, या आप लोग इसे अंतःकाशी स्थान होता है, ठीक है स्टूडेंट। ये कौन सा स्थान होता है, अंतःकाशी स्थान, या यहाँ आप लोग अंतराकाशी दोष भी लिख सकते हैं यहाँ, ठीक है। अब बात को समझो, यदि हम इसका आयन, जैसे प्लस आयन को हम, ठीक है, इसके स्थान से छोड़कर, यानी कि इसके, इसके स्थान से हटाकर इस अंतराकाशीय स्थान पर रख दिया जाता है, यहां से इसे हटा दिया जाता है और यहां रख दिया जाता है, ठीक है। जैसे आप लोग समझिए, आप हैं, ठीक है, और एक कमरा दो कमरा है, ठीक है, इस स्थान पे आप रहते हैं, ठीक है, इस स्थान से आपको हटाकर इस इस कमरे में ले आ जाए, यानी कि इस कमरे से आपको हटाकर इस कमरे में ले आया जाए, ठीक है। तो वहां आप लोग देखिए, उसी को हम लोग फ्रैंकल दोष कहते हैं। देखिए, इस आपको यहां से हटाकर यहां ले आ जाता है, अंतराकाशीय स्थान पर ले आ जाता है, अंतराकाशी दोष जहां होता है, ठीक है। तो यहाँ जो आयन को हटाकर यहाँ अंतराकाशीय स्थान में ले आते हैं, यहाँ आप लोग अंतराकाशीय स्थान लिख लीजिए तो ज्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। अंतराकाशीय स्थान पर ले आते हैं। देखिए, जिसे इस आयन को हटा देते हैं, यानी कि उसके स्थान से हटा देते हैं और कहां ले आते हैं, अंतराकाशीय स्थान पर। बात को समझ गए होंगे, ठीक है, बहुत ही इजी है। यदि किसी जालक, ये आपका जालक है, का आयन अपना स्थान छोड़कर अंतराकाशीय स्थान में चला जाता है तो इस दोष को फ्रैंकल दोष कहते हैं। कितना इजी है, कितना अच्छा है, ठीक है। देखिए ये अपना स्थान आयन छोड़ देता है, अपना स्थान छोड़कर अंतराकाशीय स्थान में चला जाता है, इसलिए इस दोष को फ्रैंकल दोष कहते हैं, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं, देखते हैं अंतराकाशीय दोष। अंतराकाशीय दोष मैंने आप लोगों को समझाया, लेकिन अंतराकाशीय दोष उसमें भी था, लेकिन मैं आप लोगों को यहां बताता हूं अंतराकाशीय दोष कैसे होता है। क्रिस्टल आप लोग एक बना लीजिए, ठीक है स्टूडेंट, लाइन थोड़ा टेढ़ी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। ये क्रिस्टल दोष, और यहां मैं ले लेता हूं अवयवी कणों को, अवयवी कणों को, ठीक है स्टूडेंट, अवयवी कण। अब देखिए इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है स्टूडेंट, जैसे क्रिस्टल है, इसमें कोई अवयवी कण कहां चले आते हैं, बाहर से अंतराकाशीय स्थान में चले आते हैं। ये इनके बीच में जो है अंतराकाशीय स्थान है। क्रिस्टल में जब कोई अवयवी कण अंतराकाशीय स्थान में चला आता है, देखिए कोई बाहर से अवयवी कण आता है और अंतराकाशीय स्थान में चला आता है, ठीक है, तो इस दोष को अंतराकाशीय दोष कहते हैं। जैसे कोई बाहर से आता है और आपके कमरे में आता है, ठीक है, तो उसी प्रकार से ये जो है बाहर से आते हैं और अंतराकाशीय स्थान में चले आते हैं। कोई अवयवी कण है तो वो बाहर से आता है अंतराकाशीय स्थान पर। तो यहां आप लोग समझिए इसे अंतराकाशीय दोष को। क्रिस्टल जालक में जब कोई अवयवी कण अंतराकाशीय स्थान में चला जाता है या चला आता है तो इस दोष को अंतराकाशीय दोष कहते हैं। क्लियर हो गया। तो यहां से आपका रस समीकरणीय दोष का चौथा भाग क्लियर हो गया। यानी कि आप लोग समझिए आपका जो रस समीकरणीय दोष है, रस समी रस समीकरण मितीय दोष आपका कंप्लीट हो गया, ठीक है, रस समीकरण मितीय दोष। अब हमारा नंबर आता है आरस समीकरणीय मितीय दोष। तो ध्यान से समझो, बहुत ही इजी है स्टूडेंट। आरस समीकरणीय मितीय दोष आपका दो प्रकार का होता है, धातु अधिक दोष और धातु न्यूनता दोष, ठीक है, धातु न्यूनता दोष। लेकिन धातु अधिक दोष थोड़ा आप लोगों के लिए हार्ड है, आप लोग बिना चित्र के नहीं समझ पाओगे, तो मैं आप लोगों को चित्र समझा दूंगा और आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है स्टूडेंट। थ्योरी लिखने में कोई दिक्कत नहीं होगा, चित्र को समझो, जैसे आप लोग एक एक स्टेप बनाते जाओ, थ्योरी में लिखते चले जाओ, ठीक है। तो आप लोग समझिए, मैं यहाँ एक क्रिस्टल लेता हूं, NaCl का क्रिस्टल, ठीक है, ठीक है, बहुत ही ध्यान से समझना और सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है ये, ठीक है। यहां मैं एक NaCl का क्रिस्टल लेता हूं, यहां मैं क्या करता हूं, Na plus Cl minus Na plus Cl minus Cl minus, इसके नीचे विपरीत होना चाहिए, Na plus Cl minus Na plus, यहां भी Na plus Cl minus Na plus Cl minus Cl minus Na plus, ठीक है, समझो बात को, Cl minus Na plus. तो इतना आप लोगों को समझ में आ गया। इसके ऊपर से हमें Na का वाष्प लेना है, यानी कि इसे Na वाष्प से गर्म करना है, ठीक है। यहां हमें Na वाष्प से इसे गर्म करना है, यहां Na वाष्प से आप लोगों को लिखना है, जब NaCl को Na वाष्प पर गर्म किया जाता है, यहां देखिए मैंने NaCl को, यानी कि NaCl का क्रिस्टल है तो NaCl को Na वाष्प पर, पर गर्म किया, ठीक है। तो यहां क्या होता है कि Na जो है के सतह पर जम जाता है, यहां जो Na है इसके सतह पर, यहां सतह है, इस पर जम जाता है, ठीक है, इस पर जम जाता है। और क्या होता है, इलेक्ट्रॉन को त्याग करता है, यानी कि Na जो है अपने एक इलेक्ट्रॉन को त्याग कर देता है। Na क्या करता है, एक इलेक्ट्रॉन को त्याग करता है, ठीक है, Na अपने एक इलेक्ट्रॉन को त्याग कर देता है। यहां समझो बात को, यहां मैंने एक NaCl का क्रिस्टल लिया जिसपे मैंने Na को वाष्प यानी कि गर्म किया और E माइनस यानी कि इलेक्ट्रॉनों को Na एक इलेक्ट्रॉन को त्याग करता है, ठीक है। तो अगला मैं आप लोगों को ऐसे आप लोगों को एक और बनाना है। तो स्टूडेंट ये जो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, Na आपका है और ये Cl को अपनी तरफ जोड़ लेगा, ठीक है, Cl को यानी कि NaCl बनाना है तो Na जो है, यहां देखिए मैं वाष्प दे देता हूं, तो देखिए Na है और Cl को, एक Cl को अपनी तरफ खींचेगा तो ये NaCl बन जाएगा, ठीक है, वाष्प में NaCl, ठीक है, वाष्प। और ये जो इलेक्ट्रॉन है यहां इसको समझ लीजिए खींच लिया Cl को, ठीक है। तो यहां जो ये है Cl को हटाकर एक इलेक्ट्रॉन आ जाएगा, E माइनस, Cl हट जाएगा क्योंकि Cl को अपनी तरफ खींच लिया, NaCl हो गया और यहाँ E माइनस आ जाएगा, ठीक है, E माइनस आ जाएगा। इस जो यहाँ आता है इसे हम लोग F केंद्र कहते हैं, F केंद्र आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ इलेक्ट्रॉन आ जाता है Cl को हटाकर, ठीक है। तो ये आपका देखिए इलेक्ट्रॉन यानी कि आपका Cl चला गया और इसमें धातु की अधिक हो गई यानी कि Na और Cl, ठीक है। तो यहाँ आपका Cl चला गया यानी कि आपका धातु जो है उसका अधिक हो गया। अभी आप लोग समझिए, अब देखिए यहां इलेक्ट्रॉन आ गया, ये आपका पहले सफेद रंग का था, सफेद रंग। और ये आपके मुक्त इलेक्ट्रॉन है, मुक्त इलेक्ट्रॉन आपके रंगों और धारा पर निर्भर करते हैं। तो इसका रंग बदलकर पीला कर दिया, ठीक है, पीला रंग। ये पहले सफेद था, बाद में पीला हो गया, ठीक है, पीला। तो इसको आप लोग समझने में कोई दिक्कत नहीं होगा। देखिए मैं आप लोग को थ्योरी बताता हूं कैसे लिखना है। जब NaCl को Na वाष्प पर, देखिए NaCl का एक क्रिस्टल है, इसे जब Na वाष्प पर गर्म किया जाता है तो Na क्रिस्टल के, ये देखिए Na जो है क्रिस्टल के सतह पर जम जाता है, यहां जम जाता है, ठीक है। Na E माइनस को त्याग करता है, Na एक इलेक्ट्रॉन को त्याग करता है और Na प्लस Cl माइनस से जुड़ जाता है, Na प्लस जो है Cl माइनस से जुड़ जाता है, NaCl बनाता है, ठीक है। और E माइनस रिक्त स्थान पर चला जाता है, यानी कि इलेक्ट्रॉन जो है रिक्त स्थान पर चला आता है और इस प्रकार Na का अधिक हो जाता है, यानी कि Na जो है इसका अधिक हो जाता है, यानी कि धातु की अधिक हो जाती है, धातु की अधिकता हो जाती है। इस रिक्त स्थान को एफ केंद्र कहते हैं, इस रिक्त स्थान को एफ केंद्र कहते हैं। थ्योरी आप लोग लिख लीजिए। देखिए चित्र के हिसाब से जब NaCl को Na वाष्प पर गर्म किया जाता है, मैंने दिखाया NaCl को Na, Na वाष्प पर गर्म किया जाता है तो Na क्रिस्टल के सतह पर जम जाता है और Na जो है E माइनस यानी कि इलेक्ट्रॉन को त्याग करता है और Na प्लस Cl माइनस से जुड़ जाता है, इलेक्ट्रॉन रिक्त स्थान पर चला जाता है। इस प्रकार Na का अधिक यानी कि सोडियम का अधिक हो जाता है, धातु का अधिक हो जाता है। रिक्त स्थान को एफ केंद्र कहते हैं। अगर एफ केंद्र की कोई परिभाषा पूछे तो आप लोग ये बता सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो यहां तक तो आप लोगों का कंप्लीट हो गया। एक इसका दूसरा भाग है स्टूडेंट, धातु न्यूनता दोष, ठीक है। इसका कोई चित्र नहीं है, ये आप लोग समझिए धातु न्यूनता दोष। यह दोष परिवर्तित संयोजकता दर्शाने धातुओं के यौगिकों जैसे F U N I O द्वारा दर्शाया जाता है, ठीक है। तो स्टूडेंट ये था दोष। मैंने आप लोगों को रस समीकरणीय मितीय दोष का और आरस समीकरण मितीय दोष का प्रकार भी बता दिया है। तो चलिए अब देखते हैं ठोसों में विद्युतीय गुण। देखिए इस गुण के आधार पर ठोस को तीन प्रकार में बांटा गया है, यानी कि ठोस में अगर हम विद्युत की प्रवाह करें तो ये तीन भागों में होता है। नंबर एक, एक तो चालक होता है, एक अचालक होता है, एक अर्धचालक होता है। तीन है, चालक, अचालक, अर्धचालक, ठीक है। चालक को हम लोग सुचालक भी कहते हैं, अचालक को हम लोग क्या कहते हैं, आ, कुचालक भी कहते हैं, ठीक है। और आपका अर्धचालक अर्धचालक होता है। अब समझिए चालक क्या होता है, कंडक्टर, ठीक है। समझो जिसमें हम लोग धारा का प्रवाह आसानी से कर दें, ठीक है, जिसमें धारा का प्रवाह आसानी से होता है चालक कहलाता है। अगर ये एक चालक हो और इसमें धारा का प्रवाह आसानी से हो जाता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होता है, ठीक है, तो वो आपका चालक होता है, ठीक है, ठीक है। लेकिन ये मैंने एग्जाम्पल लिया है केवल।
अगर हम बात करें अर्धचालक की, तो अर्धचालक जिसमें धारा का प्रवाह नहीं होता है, ठीक है, जैसे इसमें धारा का प्रवाह नहीं होगा, ठीक है, तो जिसमें धारा का प्रवाह ही ना हो वो आपका अचालक होता है या कुचालक होता है। अर्धचालक क्या होता है, ठीक है, नोट करते रहना। जैसे जिसमें धारा का प्रवाह आसानी से होता है चालक, जिसमें धारा का प्रवाह ही ना हो अचालक, और अर्धचालक कुछ विशेष स्थितियों में धारा का प्रवाह उच्च ताप पर होता है, जैसे सिलिकॉन और जर्मेनियम में, ठीक है, वो आपका अर्धचालक होता है। जैसे समझिए, कुछ विशेष स्थितियों में जब धारा का प्रवाह उच्च ताप पर होता है, किसमें, सिलिकॉन और जर्मेनियम में होता है, हर चीज में नहीं होगा, तो वो आपका अर्धचालक होता है। अब देखिए स्टूडेंट, इसमें धारा का प्रवाह होता तो है, देखिए मैंने यहां लिखा है ठोसों में विद्युतीय गुण, यानी कि ठोसों में विद्युतीय गुण कैसे होता है, यानी कि चालक, अचालक, अर्धचालक में धारा का प्रवाह कैसे होता है, इसे हम लोग बैंड सिद्धांत से समझेंगे, ठीक है। एनसीईआरटी का topic है, आप लोग ध्यान से समझिए। बैंड सिद्धांत, बैंड सिद्धांत से मैं आप लोगों को समझाऊंगा कि इसमें धारा का प्रवाह चालक, कुचालक, अर्धचालक में कैसे होता है, ठीक है, कैसे मतलब चालक में धारा का प्रवाह हो जाता है, अचालक में नहीं होता है, अर्धचालक में भी थोड़ा कम होता है, ठीक है। तो देखिए, प्रत्येक पदार्थ में दो प्रकार का बैंड पाया जाता है। अगर आपका चालक हो या अचालक हो या अर्धचालक हो, प्रत्येक में दो प्रकार का बैंड पाया जाता है। कितना? दो प्रकार का। कौन कौन? चालकता बैंड तथा संयोजी बैंड। इन दोनों के बीच की दूरी को ऊर्जा अंतराल कहते हैं। चालकता बैंड, देखिए बात को समझो, चालकता बैंड ये और आपका दूसरा है संयोजी बैंड। अब इन दोनों के बीच की दूरी को ऊर्जा अंतराल कहते हैं, ठीक है। ये दो पेन है, इसके बीच की दूरी यानी कि इसको हम मान लें चालकता बैंड, इसे मान लें संयोजी बैंड। अब इनके दोनों के बीच की दूरी को ऊर्जा अंतराल कहते हैं, ठीक है। तो समझ में तो आ गया, ठीक है। तो इतना आप लोग समझिए। देखिए संयोजी बैंड आप लोगों को एक बनाना है, मैं आप लोगों को बना के समझा दूं ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ही ना हो। ये आपका है संयोजी बैंड, इसमें आपके इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन है, ये आपका इलेक्ट्रॉन है, इसे हम लोग कहते हैं संयोजी बैंड, संयोजी बैंड, ये है आपका संयोजी बैंड, ठीक है। अब एक आपको चालकता बैंड बनाना है, यह है आपका चालकता बैंड, ठीक है। यह आपका क्या है स्टूडेंट, चालकता बैंड, चालकता बैंड, ये आपका चालकता बैंड। और इनके बीच की दूरी को क्या कहते हैं, ये जो इनके बीच की दूरी है इसे हम लोग कहते हैं ऊर्जा अंतराल, या आप लोग ये कह सकते हैं, ठीक है। ये आपका होता है ऊर्जा अंतराल, इनके बीच की दूरी ऊर्जा अंतराल, अब ये मैंने एक तीर बनाया है, ये क्या है कि इसमें से इलेक्ट्रॉन संयोजी बैंड में से चालकता बैंड में जाती हैं, ठीक है, इतना आप लोग समझिए। तो स्टूडेंट ये जो आपका संयोजी बैंड होता है इसमें ऊर्जा कम होता है, तब इसमें इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इसमें ऊर्जा कम होता है, और चालकता बैंड आपका बिल्कुल खाली होता है, ठीक है, आपका अधिक होता है और बिल्कुल खाली होता है। अब देखिए चालक में, जैसे चालक है तो अगर संयोजी बैंड में से चालकता बैंड में इलेक्ट्रॉन जा सके यानी कि प्रवाहित किया जा सके तब तो विद्युत का चालन होगा। अगर ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं चालकता बैंड में मतलब प्रवाहित किया जा सके तो आपका मतलब धारा प्रवाहित होगी। अगर ये इलेक्ट्रॉन्स इसमें प्रवाहित ना किए जा सके तो धारा प्रवाहित नहीं होगी, ठीक है। तो अभी मैं आप लोगों को इसी के आधार पर समझाता हूं कि चालक, अचालक, अर्धचालक में कैसे ऊर्जा का धारा का प्रवाह होता है, कैसे नहीं होता है, कैसे विशेष स्थिति में होता है। तो आइए देखते हैं। तो स्टूडेंट यहां आप लोग हेडिंग डालिए चालक, यहां आप लोग हेडिंग डालिए चालक, ठीक है। चालक हेडिंग डालने के बाद मैं आप लोगों को बताता हूं कैसे ऊर्जा का प्रवाह होता है, ठीक है, मतलब धारा का प्रवाह। देखिए यहां जो ये है बैंड, एक बैंड, और यहां आपका ये दूसरा बैंड है, ठीक है, ये आपका दूसरा बैंड, एक बैंड और दूसरा बैंड, ये आपका है चालकता बैंड, चालकता बैंड, और ये है आपका संयोजी बैंड, संयोजी बैंड, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या होता है, चाल, इसमें आपके इलेक्ट्रॉन्स हैं, यहाँ इलेक्ट्रॉन्स हम भर देते हैं, यहाँ आप लोग इसमें इलेक्ट्रॉन्स रख दीजिए, भर दीजिए, ठीक है, संयोजी बैंड में, ऐसे आप लोगों को करना है, ठीक है। अब देखिए यहां जो होता है चालकता बैंड और संयोजी बैंड के बीच में ऊर्जा अंतराल का जो जगह होता है, स्थान होता है, बहुत कम होता है, ठीक है। यहां आप लोग देख सकते हैं यहां इनका स्थान बहुत ही कम है, तो इसमें जो है स्टूडेंट धारा का प्रवाह आसानी से हो जाता है, सॉरी मतलब ये इलेक्ट्रॉन्स आसानी से चालकता बैंड में चले जाते हैं। अगर ये इलेक्ट्रॉन्स आसानी से चालकता बैंड में चले जाते हैं तो इसमें धारा का प्रवाह आसानी से हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं होता है। तो आप लोग अगर थ्योरी लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, चालक में जो चालकता बैंड और संयोजी बैंड होता है वो बहुत ही ज्यादा नजदीक होता है और संयोजी बैंड का इलेक्ट्रॉन चालकता बैंड में आसानी से ट्रांसफर हो जाते हैं, इसलिए चालक में आसानी से धारा का प्रवाह हो जाता है। तो स्टूडेंट ये था आपका चालक। अब दूसरा आप लोगों का टॉपिक आता है अचालक, ठीक है। पहले आप लोग अचालक को समझिए, फिर मैं आप लोगों को उसे समझाता हूं। अचालक, ठीक है, अचालक में कैसे होता है देखिए, मैं आप लोगों को देखिए यहां एक बैंड है, बहुत ही इजी है अगर आप लोग थोड़ा सा माइंड लगाकर समझते हैं, ठीक है। ये आपका, ठीक है, ये आप लोग समझ लीजिए कि एक दूसरे से काफी दूरी पर है। मैं एक कॉपी है तो कॉपी पे मैं काफी दूरी पर लिख नहीं सकता, तो यहां आप लोग समझिए कि एक बैंड जो आपका चालकता बैंड है और संयोजी बैंड दूर दूर है, ठीक है। ये आपका है चालकता बैंड, बैंड आप लोग दोनों याद रखना पड़ेगा, चालकता बैंड और एक है संयोजी बैंड, संयोजी बैंड, ठीक है। ये आप लोग समझिए एक दूसरे से काफी दूरी पर है, इसमें इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, इसमें इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब देखिए ये एक दूसरे से ज्यादा दूरी पर हैं, ठीक है, इनकी मुकाबला, और काफी दूरी पर हैं, ठीक है, तो इसलिए इसमें धारा का प्रवाह नहीं होता है, क्योंकि जब ज्यादा दूर होंगे तो इसमें इलेक्ट्रॉन जाएंगे नहीं, अगर इलेक्ट्रॉन जाएंगे नहीं तो इसमें धारा का प्रवाह होगा नहीं। तो मैंने अचालक में बताया है जिसमें धारा का प्रवाह ना हो वो आपका अचालक कहलाता है। अब मैं इसे बहुत दूरी पर बनाता तो भी बात वही है, ठीक है। तो ये मैंने मान लिया कि ये दोनों चालकता बैंड और संयोजी बैंड दूर दूर हैं, ठीक है, तो इसलिए इसमें धारा का प्रवाह आसानी से नहीं होता है। तो इतना तो आप लोग समझ गए होंगे। अब यहां आप लोग देखिए अगला, अब आपका आता है तीसरा अर्धचालक, ठीक है। तीसरा मैं आप लोगों को समझाता हूं अर्धचालक। अर्धचालक में क्या प्रोसेस है, देखिए ये इनकी मुकाबला नजदीक होती है, ठीक है। ये क्या होता है कि इनकी मुकाबला नजदीक होती है ये, और इसमें है इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। ये आपका है संयोजी बैंड, संयोजी बैंड, यह है आपका चालकता बैंड। तो इसमें वैसे धारा का प्रवाह होता नहीं, लेकिन कुछ विशेष स्थितियों में इसमें धारा का प्रवाह होता है। उच्च ताप देने पर सिलिकॉन और जर्मेनियम में इनके धारा का प्रवाह आसानी से हो जाता है, ठीक है। तो आप लोग यहां याद रखना, उच्च ताप पर जब हम इसे करते हैं, उच्च ताप पर, ठीक है, सिलिकॉन, सिलिकॉन और जर्मेनियम में इनका धारा का प्रवाह होता है जब उच्च ताप पर हो, ठीक है। तो ये मैंने आप लोगों को बताया कि बैंड सिद्धांत से चालक, अचालक और अर्धचालक में कैसे धारा का प्रवाह होता है।
अब छोटा सा topic है, अर्धचालक कितने प्रकार के होते हैं, बस इसके बाद आपका ये topic समाप्त हो जाएगा। अर्धचालक student आपके दो प्रकार के होते हैं, शुद्ध अर्धचालक या आप लोग इसे कह सकते हैं आंतरिक अर्धचालक, ठीक है। शुद्ध यानी कि अंदर वाला अर्धचालक शुद्ध ही होगा, और अशुद्ध या बाह्य अर्धचालक, ठीक है। देखो ये आपका शुद्ध है तो अंदर है, ठीक है, तो अंदर रहोगे तो शुद्ध रहोगे, और अशुद्ध यानी कि बाहर है, बाह्य अर्धचालक, ठीक है। तो बात को समझो, प्राकृत में शुद्ध रूप से विद्यमान, ठीक है। देखिए जो प्राकृत में शुद्ध रूप से विद्यमान हो उसे हम लोग कहते हैं क्या, शुद्ध अर्धचालक। जैसे आपका है एग्जाम्पल है जर्मेनियम एंड सिलिकॉन, ठीक है। और अगर हम बात करें अशुद्ध अर्धचालक, तो शुद्ध अर्धचालक में त्रिसंयोजी तथा पंच संयोजी अशुद्धियां मिला दिया जाता है, ठीक है। जो शुद्ध अर्धचालक में अगर ये मिला दिया जाए तो वो अशुद्ध अर्धचालक हो जाते हैं। लेकिन त्रिसंयोजी और आपका पंच, त्रिसंयोजी और पंच संयोजी, इससे आप लोग समझिए ये भी आपका दो प्रकार का होता है, पी प्रकार का और एन प्रकार का अर्धचालक। ये एनसीईआरटी में है पी प्रकार का और एन प्रकार का अर्धचालक। अब समझिए जिसमें हम लोग त्रिसंयोजी मतलब त्रिसंयोजी मिलाया जाता है, जिस अर्धचालक में त्रिसंयोजी मिलाया जाता है उसे पी प्रकार का अर्धचालक, और एन प्रकार का अर्धचालक जिसमें पंच संयोजी मिलाया जाता है वो एम, एन प्रकार का अर्धचालक होता है। तो student इसमें मैंने बताया ठोसों में विद्युतीय गुण कैसे होता है। Student ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो आइए देखते हैं ठोसों में चुंबकीय गुण। देखिए सभी पदार्थों में, सभी पदार्थों के साथ कुछ चुंबकीय गुण संबंधित होता है। इन गुणों की उत्पत्ति इलेक्ट्रॉन के कारण होती है। कोई भी पदार्थ है, ठीक है, चाहे आपका चुंबकीय जैसे चुंबकीय है तो कोई भी पदार्थ है उसमें चुंबकीय गुण होगा। देखिए आकर्षित करने का गुण होगा बहुत ज्यादा, या आपका प्रतिकर्षित करने का गुण होगा, या आकर्षित और प्रतिकर्षित नहीं करेंगे मतलब बहुत ज्यादा, मतलब उसको प्रतिकर्षित कर देंगे, बहुत ज्यादा आकर्षित कर लेंगे, ठीक है, लेकिन कोई ना कोई गुण संबंधित होता है। इन गुणों की उत्पत्ति इलेक्ट्रॉनों के कारण होती है। अब कोई भी चीज है उसमें इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, इस मतलब इस गुणों की उत्पत्ति इलेक्ट्रॉनों द्वारा होती है। पदार्थों के इनके चुंबकीय गुणों के आधार पर पांच भागों में बांटा गया है। अगर हम इनको देखें चुंबकीय गुणों के आधार पर तो इन्हें पांच भागों में बांटा गया है। अब पांच भाग इनके कौन-कौन से हैं, ये सब आपकी एनसीईआरटी बुक से हैं, ये आप लोग पहले समझ लीजिए। तो आप लोग सभी topic एनसीईआरटी बुक से हैं जो एनसीईआरटी बुक से हैं, ठीक है। तो अब हम लोग देखेंगे अनुचुंबकीय, ठीक है। अब मैं आप लोगों को पहले बता दूं कौन कौन से हैं। अनुचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय, लौह चुंबकीय, प्रतिचुंबकीय एंड आपका फेरी चुंबकीय।
सॉरी स्टूडेंट, यहाँ आप लोग लिख सकते हैं प्रतिलौह चुंबकीय, ठीक है, क्योंकि आपका यहाँ रहेगा प्रतिलौह, लौह लिख लेना, ठीक है स्टूडेंट। तो प्रतिलौह चुंबकीय, तो देखिए इन पांचों को मैं आप लोगों को ऐसा समझा दूंगा कि आप लोगों को सब कुछ समझ में आ जाएगा और आप लोग वीडियो को लाइक भी कर देंगे, ठीक है। देखिए अनुचुंबकीय, एग्जाम्पल भी दिखाऊंगा। अनुचुंबकीय वे पदार्थ जिसे चुंबकीय क्षेत्र में ले जाने पर दुर्बल रूप से आकर्षित करते हैं अनुचुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। समझो, जैसे ये है आपका चुंबकीय क्षेत्र, देखिए आपका चुंबकीय क्षेत्र है ये इतना, और हम इसमें वस्तु को ले जाएं, हम इसमें किसी पदार्थ को ले जाते हैं, ठीक है, तो उसे मतलब दुर्बल रूप से आकर्षित करता है, मतलब बहुत तेजी से नहीं, धीरे धीरे आकर्षित करता है, ठीक है। तो उसे अनु, अनु मतलब धीरे धीरे, यानी कि अनुचुंबकीय, यानी कि दुर्बल रूप से आकर्षित करता है, अनुचुंबकीय पदार्थ कहलाता है, ठीक है। याद हो गया। वे पदार्थ जिसे चुंबकीय क्षेत्र में ले जाने पर, अगर हम चुंबकीय क्षेत्र में इस पदार्थ को ले जाएं तो इसे दुर्बल रूप से आकर्षित करते हैं, ठीक है, तो वो आपका अनुचुंबकीय पदार्थ कहलाता है। एग्जाम्पल के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूं, ऑक्सीजन जिसपे आपके दो प्लस होते हैं, ठीक है, इसमें इलेक्ट्रॉन कम है, यानी कि ऑक्सीजन में दो प्लस होते हैं, सीयू में दो प्लस होते हैं, ये सब जो होते हैं स्टूडेंट, ये सब दुर्बल रूप से आकर्षित होते हैं, ठीक है, आदि। इतना तो समझ में आ गया, तो अनुचुंबकीय समझ में आ गया। अब हम लोग देखेंगे प्रतिचुंबकीय। वे पदार्थ जिसे चुंबकीय क्षेत्र में ले जाने पर दुर्बल रूप से, ठीक है, दुर्बल रूप से प्रतिकर्षित करते हैं, मतलब दुर्बल रूप से प्रतिकर्षित करते हैं, प्रतिकर्षण करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं, तो उसे प्रतिकर्षित सॉरी प्रतिचुंबकीय पदार्थ कहलाता है। देखिए वे पदार्थ जिसे चुंबकीय क्षेत्र में हम ले जाते हैं और दुर्बल रूप से प्रतिकर्षित करते हैं, ठीक है, तो वो आपके प्रतिचुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं, ठीक है, इतना समझ में आ गया। जैसे एच टू ओ पानी, एन ए सी एल, मतलब ये प्रतिकर्षित दुर्बल रूप से करते हैं, ठीक है, तो ये आपका हो जाता है एग्जाम्पल। तो आप लोग अनुचुंबकीय और प्रतिचुंबकीय को पढ़ लिए होंगे, ये सब आप दोनों पढ़ लिए, यानी कि आप लोगों ने नोट कर लिया होगा, ठीक है। आगे देखते हैं तीसरा, तीसरा स्टूडेंट जो है वो है लौह चुंबकीय। लौह चुंबकीय, अब यहाँ लौह, लौह मतलब लोहा, यानी कि इसका एग्जाम्पल होगा लोहा, ठीक है। तो वे पदार्थ जिसे चुंबकीय क्षेत्र में ले जाने पर प्रबल रूप से आकर्षित, यानी कि प्रबल आकर्षित करते हैं, लौह चुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं।
देखिए स्टूडेंट, जैसे कोई चुंबकीय क्षेत्र है और उसमें हम उस पदार्थ को ले जाते हैं बहुत तेजी से, ऐसे है तो इसे हम चुंबकीय क्षेत्र में थोड़ा सा ले गए तो बहुत तेजी से आकर्षित कर लेगा, ठीक है, मतलब प्रबल रूप से बहुत तेजी से आकर्षित करेगा, तो वो आपका होगा लौह चुंबकीय। जैसे कोई मैग्नेट है, ये कोई लोहा है, यहाँ मैं यहाँ तक इसका क्षेत्र है, यहाँ तक, ठीक है, तो मैं यहाँ हूं, अभी नहीं आकर्षित किया, और मैं जैसे ही यहाँ जाऊंगा तुरंत सट से आकर्षित कर लेगा, ठीक है, तो इसे हम लोग कहते हैं लौह चुंबकीय पदार्थ। एग्जाम्पल के लिए आप लोग ले सकते हैं स्टूडेंट लोहा, ठीक है, लोहा, ठीक है, कोबाल्ट, लोहा, कोबाल्ट, निकिल, ये तीन होते हैं। तो समझ में आया लौह चुंबकीय। अब आता है प्रतिचुंबकीय पदार्थ, प्रतिलौह चुंबकीय, प्रतिलौह चुंबकीय, ठीक है, वे पदार्थ जो चुंबकीय क्षेत्र में ले जाने पर विपरीत दिशा में प्रबल रूप से आकर्षित करते हैं, विपरीत दिशा में प्रबल रूप से आकर्षित करते हैं, उसे हम लोग कहते हैं ऐसे पदार्थ लौह चुंबकीय पदार्थ होते हैं, प्रतिलौह चुंबकीय पदार्थ। देखिए बात को समझो, यहाँ लो लौह था वो प्रबल रूप से आकर्षित करता था, प्रत मतलब प्रतिकर्षित करता है, लौह मतलब बहुत प्रबल रूप से, यानी कि बहुत ही प्रबल रूप से प्रतिकर्षित करता है। जैसे अगर हम दो चीजों को लें और इसको इसके पास ले जाएं तो ये बहुत प्रबल रूप से ऐसे प्रतिकर्षित कर देगा, दूर दूर कर देगा, ठीक है। वह पदार्थ जो चुंबकीय क्षेत्र में ले जाने पर विपरीत दिशा में प्रबल रूप से आकर्षित करते हैं, विपरीत दिशा में प्रबल रूप से आकर्षित करते हैं, तो ऐसे पदार्थ क्या होते हैं, प्रतिलौह चुंबकीय पदार्थ होते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं आप लोगों को बता दूं मैग्नीज ऑक्साइड, ठीक है, मैग्नीज ऑक्साइड, तो ये तो आप लोग समझ ही गए होंगे इसका एग्जाम्पल मैग्नीज ऑक्साइड। तो ये आप लोग नोट भी कर लेना, नोट्स बना लेना, ठीक है। अगला हमारा फेरी चुंबकीय पदार्थ, लास्ट हमारा है फेरी चुंबकीय पदार्थ। वे पदार्थ जो चुंबकीय क्षेत्र में ले जाने पर, मतलब मैं उसे चुंबकीय क्षेत्र में ले गया तो लौह चुंबकीय की तुलना में चुंबकीय क्षेत्र द्वारा दुर्बल रूप से आकर्षित करता है। जो लौह चुंबकीय है उसकी तुलना में दुर्बल रूप से आकर्षित करता है, यानी कि लौह चुंबकीय ज्यादा आकर्षित करता है, ये थोड़ा कम आकर्षित करता है, यानी कि दुर्बल रूप से आकर्षित करता है, तो उसे कहते हैं फेरी चुंबकीय पदार्थ। उसे क्या कहते हैं स्टूडेंट, फेरी चुंबकीय पदार्थ। तो ये आप लोगों को तो समझ ही गए होंगे फेरी चुंबकीय पदार्थ, इसके पांच प्रकार भी समझ गए होंगे। तो इसका मैं एग्जाम्पल बता देता हूं ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ही ना हो। एग्जाम्पल भी याद कर लेना, बिना एग्जाम्पल के आपको अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि आपको अगर परिभाषा याद है तो एग्जाम्पल भी याद होना चाहिए। F E three O four, इसे हम लोग क्या कहते हैं स्टूडेंट, जानते भी होंगे, मैग्नेटाइट, मैग्नेटाइट।
तो स्टूडेंट ये था मेरा आज का वीडियो, ठीक है। इसमें मैंने आप लोगों को बता दिया फेरी चुंबकीय, सब कुछ बता दिया जो आपके चुंबकीय पदार्थ थे। तो अगर आप लोग लोगों को ये पूरा वीडियो जो मैंने बताया पूरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। ये लेसन यहीं पर आपका समाप्त हो जाएगा, इसके आगे आपकी कोई topic नहीं है, आप लोग देख सकते हैं अपने एनसीईआरटी बुक में। तो ये लेसन आपका यहीं पर समाप्त हो जाता है। आप लोगों को अगर अगला पार्ट का वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, वो मैं से मैं अपलोड करूंगा डेली। तो स्टूडेंट वीडियो पसंद आया तो वीडियो को पूरा लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि मैं ऐसे वीडियो डेली अपलोड करता रहता हूँ। तो स्टूडेंट फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।